देखिए, बजरंग बली का जिक्र करना हो या फिर सीधा हमला बोलना हो, सब कुछ मुख्यमंत्री yogi adityanath कर रहे हैं। और समीर जी, मुख्यमंत्री बेशक यूपी में बयान दें, लेकिन इसकी गूंज तमाम चुनावी राज्यों में सुनाई पड़ रही है, महाराष्ट्र में भी सुनाई पड़ रही है, हरियाणा में तो हमने देखा ही था कि आखिरी दौर में कैसे गेम चेंजर साबित हुआ ये सब कुछ, और हरियाणा में हारी हुई बाजी भारतीय जनता पार्टी ने जीत ली थी।
देखिए, बिल्कुल बजरंग बली का जिक्र हो गया, लेकिन बजरंग बजरंग बली का जिक्र कर्नाटक चुनाव में भी जमकर हुआ था, लेकिन उसका बहुत फायदा कर्नाटक के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हुआ नहीं था। देखिए, अब नवंबर शुरू हो गया, आज एक नवंबर है, चौबीस जाने में दो महीने बाकी है, फिर पच्चीस और छब्बीस और सत्ताईस की शुरुआत भी मैं अंदाज से मार्च में उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव होंगे।
मार्च।
तो अगर आप देखेंगे तो पच्चीस से छब्बीस महीने बचे हैं उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए। अब akhilesh yadav को ये डर लग रहा है कि जिस तरीके से yogi adityanath ने ये जो नारा दे दिया बटेंगे तो कटेंगे, ये इतना मारक नारा हो रहा है। और जिस तरीके से yogi adityanath इसका जिक्र कर रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी इसका जिक्र कर रहे हैं, संघ प्रमुख मोहन भागवत इसका अपने तरीके से जिक्र कर रहे हैं, तो अखिलेश को ये डर लग रहा है कि जो लोकसभा चुनाव में उनको उसका जो जातियों में बटने का जो लाभ मिला था, कहीं वो yogi adityanath, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, संघ प्रमुख मोहन भागवत का इसका जिक्र करने के बाद कहीं ऐसा न हो कि सत्ताईस आते आते इस जो उन्होंने बांटने की राजनीति की थी जातियों को, वह उसका असर खत्म हो जाए और सत्ताईस में चौबीस का जो लोकसभा का परिणाम आया उसके आधार पर जो सत्ताईस का चुनाव जीतने का सपना देख रहे हैं कहीं उसे पलीता न लग जाए। तो akhilesh yadav ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि यह जो बंटवारा जातियों का हुआ है उत्तर प्रदेश के अंदर वह सत्ताईस तक बना रहे हैं। उसे भी अब उत्तर प्रदेश की नौ सीटों तक सीमित नहीं है, महाराष्ट्र के अंदर भी अभी कल उद्धव ठाकरे और कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस के शरद पवार के शरद पवार की बैठक हुई है और उसमें चर्चा हुई है कि ये बटेंगे तो कटेंगे का जो नारा yogi adityanath दिया है और जिसको महाराष्ट्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी इस्तेमाल करने वाली है।
हमारी सोसाइटी की।
और देवेंद्र फडणवीस का तो अभी एक बहुत वीडियो वायरल हो रहा है, तो देवेंद्र फडणवीस भी जिस पिच पर तेजी से बढ़ रहे हैं, तो अब शरद पवार को और उद्धव ठाकरे को डर लग रहा है कि अगर yogi adityanath ने जो लाइन खींची है उसी लाइन पर अगर भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में तेजी से बढ़ती है तो जो महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा फायदा विपक्ष को हुआ था, महाविकास अघाड़ी को लोकसभा में हुआ था, वह विधानसभा में नहीं मिल पाएगा। तो इसको कैसे काउंटर किया जाए, इसके लिए वो फोकस कर रहा है। अब उन्हें लग रहा है कि यह मुद्दा महाराष्ट्र में चलेगा। और देखिए अभी ग्वालियर में तो संघ के प्रचारकों का प्रशिक्षण शुरू हो गया, चार चार तारीख तक है वहां पे, तीन तारीख की रात तक संघ प्रमुख मोहन भागवत जी वहां आए, संघ के सारे पदाधिकारी आए, संघ के सारे प्रचारक बड़े स्तर पर वहां पे बैठे हुए, और वहां इस बात पर चर्चा की जा रही है कि इसके बाद जो महाराष्ट्र के अंदर जो प्रचार अभियान होगा उसको किस दिशा में और कैसे लेकर जाना है झारखंड के अंदर और महाराष्ट्र के अंदर। तो मुझे लग रहा है कि अभी ग्वालियर के अंदर भी संघ के प्रचारक इस बात में संघ से जो निर्देश मिलेगा उसके आधार से प्रचार करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह चुके हैं, जब बंबई के दौरे के गए थे प्रधानमंत्री मोदी बार बार इस बात का जिक्र गए, तो अमित शाह जब जाएंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाएंगे, भारतीय जनता पार्टी का संगठन जमीन स्तर पर इस बात का चर्चा करेगा। और yogi adityanath जो तो अब भारतीय जनता पार्टी के बड़े स्टार प्रचारक बन चुके हैं, पूरे हिंदुस्तान में उनकी डिमांड रहती है। और ये कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र के बाद, नरेंद्र मोदी जी के बाद सबसे ज्यादा yogi adityanath की रैली महाराष्ट्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी करने का प्लान कर, कर रही है। और जब योगी वहां जाएंगे और योगी जब बटेंगे तो कटेंगे का जिक्र करेंगे, तो मुझे लग रहा है कि उसका असर महाराष्ट्र के चुनाव में दिखने को मिलेगा। अगर योगी का जो नारा है वो महाराष्ट्र में चल जाता है तो मुझे लग रहा है कि जितना उद्धव को तकलीफ नहीं होगी उससे ज्यादा दुख akhilesh yadav को होगा, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर ये नारा महाराष्ट्र में चल जाता है तो 2027 के अंदर भी योगी इस नारे के दम पर जो akhilesh yadav ने जिक्र करा था, जातियों के आधार पर बांटा था, उसका फायदा नहीं उठा पाएंगे।
जी।
तो मुझे लग रहा है कि अब जो चुनाव आ रहा है, फिर जैसे भी चुनाव आते हैं तो रामायण महाभारत के जितने भी विलयन होते हैं वो चर्चाओं में आ ही जाते हैं। तो अभी तो शुरुआत हुई है, तो अभी तो सब जितने पात्र हैं विलयन वो सारे आएंगे, उन सबकी चर्चा होगी और सबसे उनकी तुलना होगी। अभी तो दिवाली खत्म आज और कल में होगी, तो परसों से महाराष्ट्र का चुनाव प्रचार जरा गति पकड़ेगा, तो अभी नए नए आरोप प्रत्यारोप और नए नए नाम और नए नए अलंकार से नेताओं को नवाजा जाएगा, तो देखना भी बाकी होगा।
जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएंगे वैसे वैसे सारे किरदार आपको नेताओं के बयानों में जरूर सुनाई पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पर अवधेश जी, इसे बड़ी सियासी जीत तो हम कह सकते हैं ना कि जो भी पार्टी या जो भी नेता अपने पिच पर चुनाव करवाने में कामयाब हो जाता है, एक जीत तो उसने हासिल कर लिया। अब उसका नतीजा क्या होगा, जनता उसे कितना एक्सेप्ट कर रही है नहीं कर रही है, ये तो चुनावी नतीजों के बाद पता चलेगा। लेकिन आप नेताओं को लेकर तो आ गए ना अपने ही पिच पर खेलने के लिए।
थोड़ा हम लोग सरलीकरण भी कर रहे हैं क्योंकि हमारे सामने केवल चुनाव दिखता है। चुनाव की दृष्टि से yogi adityanath जी का वक्तव्य तो माना ही जा सकता है क्योंकि अंततः मुख्यमंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, तो कुछ टोन सेट करना है। लेकिन इसका प्रभाव, इसको एक युगांतकारी, ये सारे भाषण को आप मिला के देखें, बटेंगे तो कटेंगे से, तो ये एक युगांतकारी है। इसका पहला निष्कर्ष तो ये है कि लोकसभा चुनाव में थोड़ी बहुत धक्का खाने के बाद पार्टी जो थोड़ी बहुत हिचकोले थी विचारधारा को, रणनीति को लेकर, भारत के सपने को लेकर और राजनीति में राजनीतिक संघर्षों को लेकर, वैचारिक संघर्षों को लेकर, उससे बाहर निकल गई है। अब 22 जनवरी तक जो बीजेपी थी, धीरे धीरे बीजेपी अब वो भारतीय जनता पार्टी बनके दिखाई दे रही है। देखिए, yogi adityanath जी का जो बोलने का तरीका है, मतलब आप उनके कई बार राजनीति से सहमत हो असहमत हो, लेकिन जो वो बोलते हैं वो जनता तक उसी रूप में पहुंचता है। जैसे गांधी जी ने रघुपति राजा राम क्यों कहा था, उनको मालूम था कि हमारे देश के नेता सब बड़ी बड़ी बात बोलते हैं, लेकिन रघुपति राजा राम जब कहते हैं तो आम आदमी के दिलों तक जाता है। तो इसीलिए जब वो शुंभ और निशुंभ कह रहे हैं, जब वो कुंभकर्ण कह रहे हैं, तो बिल्कुल देश की राजनीति को, देश के एक्टिविज्म को, देश की मीडिया को, देश के बौद्धिक जगत को दो खेमों में स्पष्ट बांट रहे हैं। एक धर्म के साथ है, एक धर्म के विरुद्ध है, एक राष्ट्र की एकता के साथ है, एक राष्ट्र की एकता के विरुद्ध। वो बोल भी रहे हैं, आप केवल चुनाव से विजय जी ने कहा कि दोनों में अंतर नहीं है, वो बोल रहे हैं कोई भाषा के नाम पर बांट रहा है, कोई जाति के नाम पर बांट रहा है, कोई संप्रदाय के नाम पर बांट रहा है, तो चुनावी विजय की दृष्टि से तो है ही, लेकिन इस देश को इस विचारधारा के जो उनका कहना है कि जो राक्षस हैं, शुंभ और निशुंभ कौन था, जो चंड और मुंड का रहे, चंड और मुंड से ही तो चामुंडा देवी बनी है कि उन्होंने चंड का वध किया, मुंड का वध किया। जब शुंभ के दोनों राक्षस थे, जब वो तो वो कौशिकी से लड़ने आई है, उसके बाद उन्होंने काली बन के उसको मारा था। तो चंड और मुंड को मारने वाली काली, हनुमान जी का जब नाम ले रहे हैं तो आप देखिए हनुमान जी के बारे में क्या लाए संजीवन लखन जी ये तो है ही है, लेकिन उन्होंने एक चीज जो है बोला है, सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज संहारे। तो एक तरफ वो संजीवन भी ला रहे हैं, एक तरफ राम की भी पूजा कर रहे हैं, एक तरफ भीम का रूप धर के असुरों का संहार भी कर रहे हैं। तो इसीलिए इसको एक धर्म युद्ध में परिणत करने की, एक सन्यासी के रूप में, एक राष्ट्र की सुरक्षा की दृष्टि से उस युद्ध में, वैचारिक युद्ध में परिणत करने का जो उनका है, वो लोगों को अपील कर रहा है। वो चुनाव तक जाएगा, चुनाव के आगे भी जाएगा और लंबे समय तक भारत के नैरेटिव की दिशा निर्धारित कर सकता है यदि वो चला गया। जो फडणवीस जी की बात करो तो उनका गाना वायरल है इस समय, और बार बार हिंदू का के आह्वान कर रहे हैं, लोग नीचे गा रहा है। तो अब वो बीजेपी जो 22 जनवरी के पहले कुछ समय दिख रही थी, जो थोड़ी कुमला गई थी, yogi adityanath जी के स्टोन से, प्रधानमंत्री जी द्वारा उसके बोलने से, और आगे शायद आप चर्चा भी करेंगे जो प्रधानमंत्री जी ने कल गुजरात में बोला है कि ये ये जो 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 देश की एकता की बात को भी विवाद में बनाते हैं, उससे भारतीय जनता पार्टी ने भारत की राजनीति को आने वाले समय में, चूंकि भारत की एक वैश्विक भूमिका है, इसलिए विश्व व्यवस्था में भी और उसकी राजनीति को भी एक नया मुहावरा, नए शब्द और नई दिशा देने की कोशिश की है, जो भाजपा की हिंदुत्व की मूल दिशा रही है।
ठीक है, अभी तक हर्षवर्धन जी, लोकसभा चुनावों में हम यही चर्चा किया करते थे कि जो भी विपक्ष नैरेटिव गढ़ रहा है उस, उसका कोई काट नहीं है भारतीय जनता पार्टी के पास। हम हमेशा इसी बात पर चर्चा करते थे कि संविधान खतरे में है, इसे सिर्फ फेक बताने में कामयाब बीजेपी होना चाहती है लेकिन हो नहीं पा रही है। अब वो काट या वो जो संजीवनी बूटी है इस पूरे के पूरे जाल को डिफ्यूज करने की, वो भारतीय जनता पार्टी ने अब ढूंढ ली है पूरी तरीके से।
भारतीय जनता पार्टी ने ढूंढ क्या ली है, इसको यूं कहें कि हनुमान जी को भी जामवंत चाहिए थे अपना बल याद दिलाने के लिए, अपनी शक्ति याद दिलाने के लिए। वो ऐसा नहीं कि हनुमान जी को उस दिन वो बल प्राप्त हुआ था, वो शक्ति उनके पास थी, किसी कारणवश से भूल गए थे।
भारतीय जनता पार्टी 10 साल लगातार सत्ता में रही, देश के कई राज्यों में लगातार सत्ता में रही, तो उसको वो ये भ्रम हो गया कि उसकी ताकत कुछ और है, वो अलग नारों पर चलने लगे। उसको ये भी भ्रम हो गया कि जाति जाति की राजनीति करके वो यहां तक पहुंची है, फिर भ्रम हुआ, फिर भूले, तो उसका परिणाम निकल के सामने आया। भारतीय जनता पार्टी के लिए ये आज से नहीं, उसके जन्म काल से, जनसंघ के समय से ये बड़ा स्पष्ट है, जाति के नाम पर एक भी व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं खड़ा होगा। अगर आज जो जाति के बड़े नेता, जाति से अपनी पहचान रखने वाले, वो भाजपा में हैं, मंत्री हो जाएं, हो सकता है कि वो भाजपा ही हों, लेकिन अगर वो जाति जाति कर रहे हैं तो कल को कोई अवसर आएगा तो उनके लिए जाति बड़ी हो जाएगी। अब जिस पार्टी का नारा होता हो कि सबसे अंत में व्यक्ति, उसके ठीक पहले पार्टी, लेकिन सबसे बड़ा क्या है? देश, उसमें जाति कहां से आ गई? जिस पार्टी ने अपने मूल से थोड़ा सा डेविएशन किया वो निपट गई। कांग्रेस पार्टी भी जो कहती तो है कि हम सेकुलर पॉलिटिक्स करते हैं, लेकिन वो फ्रॉड सेकुलर पॉलिटिक्स प्रैक्टिस में लेती है। जब आप जो कहेंगे वो नहीं कर रहे होंगे तो उसका परिणाम होगा। भारतीय जनता पार्टी को अब ये समझ में आ रहा है कि जो जाति की राजनीति के चक्कर में हम पड़े उसने नुकसान किया। और yogi adityanath अगर जाति से इतर बोल रहे हैं, भाई नरेंद्र मोदी, मैं फिर से कहता हूं, नरेंद्र मोदी किसी जाति के नेता नहीं है। इस देश की हर जाति के लोग उनको अपना नेता मानते हैं। देश के किसी भी हिस्से में चले जाएं लोग उनको अपना नेता मानते हैं। यही एक चीज है जो भारतीय जनता पार्टी को आगे बढ़ाती है। लोकसभा चुनाव के दौरान थोड़ा तो भ्रम आ गया था, थोड़ी गलतफहमी आ गई थी, उनको लगा था कि हम इतनी जाति यहां बांट देंगे, इस वाली सीट पर इसको कर देंगे, सब गुणा गणित एकदम ड्राइंग रूम में बोर्ड पे एकदम बढ़िया पक्का वाला हो गया था, तो उसका नतीजा निकल कर आ गया। अच्छा है कि अब ये समझ आ गया है।
अब ये बताने में भी विजय जी, क्या बीजेपी कामयाब हो रही है कि akhilesh yadav का जो पीडीए है वो चुनिंदा जातियों के इर्द गिर्द घूमता है, चुनिंदा सम, चुनिंदा समुदाय के इर्द गिर्द घूमता है? जो नौ टिकटों का वितरण हुआ उसमें यादवों को आपने टिकट दे दिया, पैंतालीस फीसदी मुसलमानों को आप टिकट दे रहे हैं। आप अगड़ों की ऐसे बात करते हैं, अल्पसंख्यकों की ऐसे बात करते हैं, लेकिन अगड़ों का कोई नामो निशान है नहीं उनकी उस लिस्ट में।
इस नैरेटिव को बीजेपी बनाने की कोशिश कर रही है, पहले भी की गई कोशिश, लेकिन इसको दो बातों से समझने की ज़रूरत है। बीजेपी का क्या नैरेटिव है, उस पर जो उन्होंने काम किया, जैसे अभी चर्चा हुई कि भाई वो वापस उस नैरेटिव पर आने की कोशिश कर रही है, वो एक बात ठीक है। पीडीए का या अखिलेश जी का अपना एक नैरेटिव है, वो जाति को लेकर, पिछड़ों को लेकर, अल्पसंख्यकों को लेकर अपना चलना चाहते हैं। हमें पसंद हो ना पसंद हो, वो उस नैरेटिव पर चल रहे हैं। अब उस नैरेटिव से जो वहाँ का वोटर है वो कितना कन्विंस हो रहा है, ये महत्वपूर्ण बात है ना। ये बात बार बार होती है क्या कि हम सब बहुत विद्वान हैं, ये हमें बहुत भरोसा है। इसलिए हम कहते थे कि ये संविधान का नैरेटिव फेक नैरेटिव है, झूठा नैरेटिव है। झूठा नैरेटिव क्या होता है? जनता ने जो मान लिया वो सच हुआ ना, जनता ने माना उसको।
हम्म।
मैं तब भी इस बात पर चर्चा कर रहा था कि जनता क्या सोच रही है वो महत्वपूर्ण है ना। अब जो भारतीय जनता पार्टी की जैसे बात हुई कि ड्राइंग रूम में उन्होंने अपने गणित को तय कर लिया, जाति ये जाति का ये होगा, निषाद साहब होंगे, राजभर साहब होंगे, अनुप्रिया होंगी, सब होंगे, लेकिन वो नहीं चला क्योंकि उसका जो वोटर है वो किसी एक खास नैरेटिव के साथ चलना चाहता है। ऐसे ही विपक्ष का जो नैरेटिव है उसमें जातियां, पिछड़ा और जो तमाम लोग हैं वो चलते हैं, उस नैरेटिव को वो कितना कन्विंस कर पाते हैं।
हम्म।
हमारी सहमति नहीं सहमति, गलत है सही है, ये अलग इश्यू है। इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में वोटर आपके नैरेटिव से कितना कन्विंस होता है, क्या वो आपके साथ खड़ा होना चाहता है उस मुद्दे पर, ये महत्वपूर्ण होता है।
ठीक।
अयोध्या जैसे मुद्दे पर यदि अवधेश प्रसाद जीतते हैं तो इसका मतलब उन्होंने अपने, इसका राम भक्ति से कोई लेना देना नहीं। बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये राम भक्ति के खिलाफ है, जो अवधेश कुमार भी कह रहे हैं काशी से, वो नहीं है ना।
हाँ, वो भी, हाँ,
राम भक्ति, कोई राम भक्ति राम से नाराज हो गए क्या वहां पर जो वोटर थे अयोध्या के लोग? जिन लोगों ने अवधेश जी को भी वोट दिया वो भी राम भक्त है वहां पर, लेकिन वो किस चीज से कन्विंस हो रहे हैं वो महत्वपूर्ण बात है। इसको ये देख लेना, या जैसे योगी जी कह रहे हैं कि जो राम भक्त है वो ही राष्ट्रभक्त है, ऐसा नहीं है ना। राम भक्त राष्ट्रभक्त हो सकता है, लेकिन राम भक्त नहीं हो वो राष्ट्रभक्त नहीं होगा, ये भी नहीं है। तो लेकिन आप कैसे नैरेटिव को सेट कर रहे हैं वो महत्वपूर्ण है।
ठीक है, लेकिन ये मिजाज जी
और अब महाराष्ट्र के चुनाव में और उत्तर प्रदेश के चुनाव में अभी सब ठीक हो जाएगा कि भाई किसके नैरेटिव को चलता है।
ठीक है, अब देखिए मिजाज क्या है वोटर्स का, ये भांप रही है तमाम राजनीतिक दल।
नहीं, एक चुनाव से खत्म करना अब मालूम है, एक चुनाव से कोई कोई अगर ये हो जाए कि इसमें राम भक्त है नहीं है, और एक बार झूठ से सच्चाई ढक दिया जाए और जनता वोट दे दे, उससे आप उसका परीक्षण नहीं करते हैं, थोड़ा इंतजार करिए।
सर मुझे एक ब्रेक लेना है, बस मुझे एक ब्रेक लेना है सर। ठीक है।